कोई सवाल है तो पूछ सकते हो अभी आप, आगे बढ़े नहीं।
जी सर।
हाँ।
वो लास्ट वीक लास्ट वीक सर आपका एक Day Insurance का वीडियो था अ, तो वहाँ पे कुछ डिटेल्स के साथ अ, वो कुछ डाउट था सर, वो अ, अभी क्लियर कर सकते हैं?
हम्म हम्म। मतलब Day Insurance, डे daily के चार्ट पे Day Insurance का जो वीडियो वीडियो दिया, मैं थोड़ा सा प्रेफरेंस रख देता हूँ पहले वो चीज़ें क्या थी।
मतलब Day Insurance हम कैसे ले सकते हैं? हाँ।
वैसे तो इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन इस पे अ, यहाँ जो डाउट है डाउट भी ले लूँगा, मैं प्रेफरेंस रख रहा हूँ।
जी।
देखो मार्केट का डायरेक्शन पहला चॉइस होती है उसके लिए, क्योंकि वो डायरेक्शन वाली Day Insurance थी। अभी आगे हम बिना डायरेक्शन की Day Insurance भी सीखेंगे। और ये मैं आप मान के चलो कि 10 से 8 या 9 टाइम आप 4 से 5 गुना पैसा कमाने वाले हो, और 1 से 2 टाइम आपके एसएल लगेंगे, बहुत ही लिमिटेड एरिया के एसएल लगेंगे, बाकी एसएल लगेंगे नहीं। ठीक है, अब हम देखते हैं उस अ, में क्या चीज़ करते हैं।
Okay sir.
सबसे पहले Day Insurance करने के लिए काम करते हैं, हम अपना फिबोनाची पहले मैं तैयार कर लेता हूँ। कैसे हम फिबोनाची लगाते हैं, ठीक है। ये फिबोनाची में हम बाकी सारे अ, हटा देते हैं, 0 और 1 रहने देते हैं। ये हटाते हैं, ये हटाते हैं, ये हटाते हैं, ये हटाते हैं, ये, और यहाँ पे एक ऐड कर देते हैं minus zero point zero point one, ये एक ऐड कर देते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं और ये हटा देते हैं।
Ten जी।
हमारे पास एक ऐसा एरिया बन के आ जाएगा। इसको भी हटा देते हैं, एक 0 और 0.1 ऐड कर रहा हूँ, और लेवल भी हटा देते हैं, ये लेवल भी हटा दिया, ये एरिया बन गया। इस एरिया से हमें ट्रेड करना। अब ये हमारा अपर साइड का ट्रेड है, अपर साइड का ट्रेड है तो बॉक्स का कलर हम कर देते हैं ग्रीन। तो यहाँ से मैं ग्रीन ले लेता हूँ, तो आपको ये रहेगा कि इसका बॉक्स का कलर ग्रीन हो जाएगा ये। अब इसके अंदर आपका ये एसएल एरिया और ठीक है, ये, ये एसएल एरिया कर देते हैं, यहाँ से ट्रेड होएगी।
तेरा द्वारा राम भर।
ये हो गया अपना सेट। चलो अब अ, हम इ- ये सेट कर लिया, ये फिबो की जरूरत पड़ेगी एक तो कर लिया ना। अब जब भी है ये लगाएंगे।
Okay sir.
Market का डायरेक्शन कैसे तय करना है उसके लिए मैं बोल देता हूँ। मार्केट देखो, एक पर वेव के फॉर्मेशन में मार्केट ऊपर चलता है। जब कोई पिछले स्विंग्स को मार्केट ऊपर ब्रेक कर जाता है तो हम उसको अपर साइड का मानेंगे, यानी कि वो बायर कंट्रोल में है। ऐसे चलते हुए वो अगर नीचे का कोई लो क्रॉस कर जाता है तो वो डाउन ट्रेंड में है, और डाउन ट्रेंड के कंट्रोल का समझ के हम उसमें बिहेवियर करेंगे। मार्केट अगर स्टीप होता है तो ये जो कैंडल्स हैं बड़ी बड़ी में बाहर निकलती हैं, यानी कि एक गैप भी दिया और बड़े तरीके से बाहर निकल गया और एक अच्छी रेंज दूरी कर दी, यानी कि मार्केट स्टीप है। स्टीप है तो Day Insurance ज़्यादा बेटर चलेगी।
ये एक चीज हो गई। अब यहाँ से मार्केट ने बॉटम लिया, बॉटम के बाद है यहाँ पे मार्केट की ट्रैपिंग थी, ट्रैपिंग्स के बाद मार्केट ने बॉटम लिया और यहाँ से क्लियर हो गया कि मार्केट ट्रेंड चेंज कर चुका है, यानी कि डाउन साइड में नहीं है, अप साइड में है। तो इसमें हम कुछ तो साइकोलॉजी का अगर अटैचमेंट लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। जैसे मानो कि ये ट्रेंड लाइन है, ये लोगों को क्या दिखेगा कि एक पोज हो सकता है मार्केट, ऐसे करके एक ट्रेंड लाइन बनेगी, मैं बना देता हूँ इस लेवल से ऐसे एक ट्रेंड लाइन बनेगी। ये हटाते हैं सारी चीज़ें, ये लाइन से ऐसे एक ट्रेंड लाइन, ट्रेंड लाइन का वैसे इसमें कोई रोल नहीं है इतना, मैं अटैचमेंट दे रहा हूँ एडिशनल, बाकी का कोई रोल नहीं। मार्केट ऊपर जा रहा है, ऊपर जाते हुए में आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्रॉस, ये क्रॉस नहीं हुआ, ये क्रॉस नहीं हुआ, ये क्रॉस नहीं हुआ, ये क्रॉस नहीं हुआ, ये भी क्रॉस नहीं हुआ, यहाँ पे एक क्रॉस आता है, तो ये क्रॉस हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। फिर देखोगे आपको यहाँ पे एक क्रॉस आ रहा है, यहाँ पे एक क्रॉस आ रहा है, फिर आपका यहाँ एक क्रॉस आ रहा है, यहाँ एक क्रॉस आ रहा है, यहाँ पे भी एक क्रॉस आ रहा है, ये क्रॉस आ रहे हैं। इसका मतलब इन सभी जगह के ऊपर मार्केट ने नीचे की साइड क्रॉस किया है, बाकी जगहों पे मार्केट अपर साइड में ही रहा है। अब Day Insurance के लिए ये क्रॉस भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और उनके साथ थोड़ी सी साइकोलॉजी भी अटैच करेंगे। अगर मैं आपसे पूछता हूँ मार्केट अप साइड के भाव में है, तो एक ट्रेडर, एक प्राइस एक्शन एनालाइज जो करने वाला नॉर्मल, वो ये देखता है कि ऐसे लेवल पे मार्केट पहले कोई रेसिस्टेंस लेके गिरा था, यहाँ पे भी मार्केट रेसिस्टेंस लेके गिरा है, तो अगेन इसी ट्रेंड लाइन पे मार्केट रेसिस्टेंस लेके, तो एक रिटेलर की साइकोलॉजी सेलिंग की साइड की होती है।
जी। तो यहाँ से भी गिर जाएगा।
अलग अलग ट्रेड पे अलग अलग साइकोलॉजी भी मैं एक्सप्लेन करता रहूंगा।
जी सर।
तो जैसे ही अगर देखो उस साइकोलॉजी में जो दिखनी स्टार्ट होती है, उसके स्टार्टिंग एरिया जो होता है ना, बिल्कुल स्टार्टिंग का एरिया, वो एरिया रिटेलर के अटेंड का होता है। स्मार्ट मनी प्रॉपर कंफर्मेशंस के साथ ट्रेड लेता है। स्टार्टिंग की स्टेज जो होती है, जैसे मान लो कि एक ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट होने के बाद सबसे पहले रिटेलर कूदता है, स्मार्ट थोड़ा बहुत होगा वो क्या करेगा, इसके रिट्रेसमेंट पे कूदेगा। कोई और ज्यादा स्मार्ट होने की कोशिश करता है वो यहाँ से कोई ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट पे कूदेगा। कोई और भी फिल्ट्रेशन करता है तो वो इस लेवल के ऊपर कूदेगा, और कोई और भी फिल्ट्रेशन करता है वो इसके ब्रेकआउट के बाद में भी रिटेस्ट के बाद कूदता है। तो लोगों के अलग अलग तरीके हैं, कोई ऐसे अटैचमेंट निकाल के फिर उसके ब्रेकआउट पे कूदेगा। तो बहुत सारे तरीके हैं ब्रेकआउट्स को अटेंड करने के, लोगों ने बना रखे हैं, ठीक है। लेकिन इनिशियल मैक्सिमम टाइम जो लोग काम करते हैं होमो में, वो इसके ब्रेकआउट पे तुरंत कूद जाते हैं। ये जो ट्रेड, यानी कि मैक्सिमम ट्रेड रिटेलर इसके ब्रेकआउट पे ही ले लेता है। हमें उसी एरिया से बचना होता है, वो उसकी कमजोरी है, वीकनेस है, जिसको हमें अपनी स्ट्रेंथ बनाना होता है। तो ऐसे में मार्केट जब ऐसी एक रिवर्सल कैंडल दिखा रहा है, इसको बोलते हैं हम हेमर, ये हेमर कैंडल। अब अब हेमर के नीचे जैसे ही क्रॉस करेगा, उस क्रॉस का एक लिमिटेड एरिया, उस लिमिटेड एरिया में सबसे पहला अटैक होता है रिटेलर का, तो सबसे ज्यादा ट्रिप होने की गुंजाइश भी उस एरिया में रिटेलर की बनती है।
जी सर। सेलर्स एंट्री करेंगे। हम्म। जी।
तो ऐसे में ये कैंडल हो गई, ये प्राइस एक्शन हो गया। अब इसी के बेसिस पे हम इसके लगा रहा हूँ, ठीक है, वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, चलो ठीक है।
जी सर।
अभी यहाँ से हम ए, ये लेते हैं, ये लगाया यहाँ पे, और अपना यही फीबो जो हमने रखा है वो फीबो रख लेते हैं ऐसा, ठीक है। अब हमें क्या करना होता है, ये जो प्लेस है जो अभी लगा रखे हैं, इस प्लेसेस पे हमें इंश्योरेंस का प्लान करना होता है। आपके पास यहाँ रेंज है ओनली टेन परसेंट, ये ही आपकी रिस्क और यही आपका इंश्योरेंस। एक इंश्योरेंस क्यों बोला जा रहा है पहले तो इसको इंश्योरेंस वैसा होता है कि आप कुछ भी करो ये आपको इंश्योर कर रही है for down for upper direction में, मतलब आपको ट्रेड नीचे के डायरेक्शन में करना, मार्केट लीड नीचे कर रहा है तो ये आपको इंश्योर कर देता है, और ये आपको आपकी मानो ना मानो लीड ट्रेड से ज़्यादा प्रॉफिट दे देती है, ठीक है। तो अ, इसमें होता क्या है, जैसे ये एरिया मिल गया हमें टेन परसेंट का, मार्केट अगर इसके अंदर आता है, इस एरिया को टच करता है, आप ट्रेड बना सकते हो पचास से सत्तर रुपए के बीच का प्रीमियम, जिसकी रिस्क पचास रुपए से सत्तर रुपए ही है।
Okay sir.
मतलब पचास रुपए की ट्रेड उठा रहे हो, पचास रुपए की रिस्क है। आज फ्राइडे का डे है तो वो कब जाके जीरो होना है, वो होना है थर्सडे को जीरो, और थर्सडे तक जीरो होने में बहुत लंबा टाइम है।
जी।
आज अगर मार्केट पाँच हज़ार पॉइंट भी गिर जाए तो भी उसकी जीरो होने की संभावना नहीं है, ठीक है। तो हमारे पास एक तो साइकोलॉजी हमारे पावर पॉइंट में प्लस पॉइंट में आ गई, क्योंकि यहाँ के ट्रेंड लाइन और यहाँ के ट्रेंड लाइन और प्लस में यहाँ पे रिटेल अटैक कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो जब ये मार्केट इस एरिया को टच करता है, हम इंश्योरेंस खरीदते हैं पचास रुपए की, ये एरिया को टच करता है हम इंश्योरेंस से निकल जाते हैं, फिर मार्केट इस एरिया को टच करता है हम इंश्योरेंस लेते हैं, ठीक है। और मैक्सिमम टाइम आप देखोगे टेन से एट नाइन टाइम हम विन करेंगे।
Okay sir.
पचास रुपए का प्रीमियम आपको दो सौ रुपये होता हुए दिखाई देगा। पचास रुपए का प्रीमियम टूट पचास ही सकता है, और उसमें भी कंडीशन है। और पचास रुपए का प्रीमियम आपका इंट्राडे में तीन घंटे चार घंटे के अंदर भी दो सौ रुपये हो सकता है। मतलब होने को तो बीस मिनट भी नहीं लगा है दो सौ होने में, लेकिन टूटने के लिए उसको हफ्ता लगेगा।
मतलब सर अगर गैप अप ओपन अगर गैप अप ओपन नहीं हुआ तो वो डेली टाइम फ्रेम पे भी दे सकता है, इंटरडे में भी प्रॉफिट दे सकता है।
है
तो उसको हम कट नहीं करेंगे।
इंट्राडे में प्रॉफिट देगा, वो केस भी देखेंगे हम अभी। तो पचास रुपया आपका संभावना क्या है, दो सौ रुपये होने की संभावना ज्यादा।
Okay sir.
तो हम ऐसे अगर टेस्टिंग करते हैं, यहाँ पे ये मैं मार्केट एंड के टाइम पे आया है, एंड के टाइम पे पहले नीचे गया है, एंड में हमने एक इंश्योरेंस कर दिया BTST, इसके बेसिस पे पचास रुपये का। अब आपने आज BTST की एक रिस्क ली है, अगले दिन ये प्रीमियम आपको कहाँ मिला, आपको ये दो सौ रुपये के आसपास ही खुलता हुआ दिखाई देगा।
ऊपर जी सर।
ओपनिंग, और ओपन यहाँ नहीं हुआ है, ओपनिंग हाँ यहाँ ओपन हुआ है, उसके बाद में भी और ऊपर भी हाई मारा है इसने, नीचे भी आया, ओपनिंग के टाइम पे आपको बहुत जबरदस्त पैसा दे दिया।
जी।
ठीक है, अब इस इस इसमें ये Day Insurance हो गया, जो कि इस साइकोलॉजी के साथ अटैच करके एडिशनल अटैचमेंट है, ये पावरफुल हो गया।
जी सर।
अब अगला अगर हम ये क्रॉसओवर देख रहे हैं, ये क्रॉसओवर पे ये मार्केट यहाँ खुला है, ये नीचे गया है, ये कोई टेन परसेंट रहा होगा, नीचे की साइड में एक ऐसा लगा, फिर मार्केट ऊपर की साइड आपने इस ट्रेड को छोड़ दिया। अगले दिन मार्केट यहाँ पे काफी गैप अप खुला है। अगर ये देखें तो दिल्ली की कैंडल है, कोई नॉर्मल कैंडल नहीं है। अगर हम यहाँ से देखते हैं तो करीबन डेढ़ सौ पॉइंट, एक सौ साठ पॉइंट मार्केट ऊपर की साइड में खुला है, तो आपको ऑब्वियसली यहाँ पे भी अच्छा प्रॉफिट मिल गया। फिर मार्केट इसके नीचे, वैसे इन चीज़ों के साथ साइकोलॉजी अटैच नहीं है, अगर साइकोलॉजी अटैच होती है, कैंडल कोरिलेशन, देखो एक चीज़ की समझ देता हूँ, जब मार्केट कहीं किसी जर्नी पे निकलता है तो उसकी स्पीड फास्ट होती है, जब उसको कोई शहर ठिकाना मिल जाता है रुकने का तो वो कोरिलेशन में आता है, उस कोरिलेशन के बाद में उस कोरिलेशन में वो इसका रेस्ट एरिया होता है, ये इसका ट्रेवल एरिया है, फिर वो ट्रेवल पे चलता है, फिर कोई ठिकाना या शहर मिलता है तो वो वापस रेस्ट करता है। तो जैसे ये इसका ट्रेवल था, ये इसका रेस्ट था, ये इसका ट्रेवल था, ये इसका रेस्ट था। अब आप बोलोगे रेस्ट के स्टार्टिंग स्टेज पे है, जब वो ट्रेप कर लेता है तो मच्योर स्टेज पे होता है। अब ट्रेप के लिए आप ट्रेंड लाइंस लगा सकते हो ऐसे करके, ट्रेप के लिए यहाँ पे भी आप ऐसे करके ट्रेंड लाइन लगा के ट्रेप देख सकते हो। तो उन ट्रेपिंग करे हुए प्लेसेस पे आप इंश्योरेंस लेते हो। देखो पहली बात तो अभी रेस्ट आया है तो रेस्ट किसके एवज में आया? अब आप अगर यहाँ समझो, यहाँ पे पावरफुल कैंडल थी ऑलरेडी, इसने इसमें कम पावर करी, यानी कि ये प्लस कैंडल थी, बड़ी कैंडल, ये उससे माइनस कैंडल है, ऑलरेडी इसका कोरिलेशन कुछ है भी तो ये माइनस है। ऑलरेडी यहाँ पे भी पूरी बड़ी कैंडल है बट छोटी कैंडल इनकी तुलना में। यहाँ से रिवर्सल दिया है, क्रॉस नहीं हुआ, क्रॉस के नहीं हुआ जब तक हम कोई प्लान नहीं कर रहे। यहाँ पे क्रॉस हुआ है और ऑलरेडी इसने एक रेस्ट ले चुका है, ये ठंडा हो चुका है क्योंकि हीट थी, क्योंकि इसमें धीरे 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 ऊपर जाने की वजह से। यहाँ पे आप देखोगे कि इस केस में ये यहाँ पे छोटी कैंडल है, ये प्लस की कैंडल हुई, ये और प्लस की कैंडल हुई, और इसने तो गैप अप ही ओपन कर दिया, मतलब हीट में हीट बढ़ी है। तो अभी हम इस इस कैंडल पे, स्टार्टिंग के कैंडल पे नहीं बोल सकते कि ये रेस्ट कंप्लीट हो गया, जैसे कि यहाँ पे बोल सकते थे कि रेस्ट कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे जब पहली बार दूसरी बार बनता थोड़ा सचेत सचेत रहते हैं कि मार्केट ने अभी ऊपर का एक ट्रेप नीचे का एक ट्रेप नहीं किया, ऐसे करके देखते हैं। तो ऐसे करके इसमें ये भी लेते हैं तो कम प्रॉफिट आता आता है। बट अगर आपने ये सीरीज ली जिसमें आपको एक ट्रेप भी मिल गया और यहाँ का भी एक ऐसा ट्रेप मिल रहा है टेन परसेंट के बेसिस पे, तो हम क्या करते हैं लेने के लिए, मैं तरीके बताता हूँ।
मार्केट का अगर आपको थोड़ी सी समझ आती कि रेस्ट कंप्लीटेशंस पे है और डे ने एक अच्छी ग्रीड ली हुई है, मार्केट का ट्रेवल अगर होगा वो इस एरिया के बाद कंटिन्यू हो सकता है। इन लेवलों को पीछे से भी मिलाया जा सकता है जो आपको यहाँ पे सपोर्ट कर देंगे। अब उसके बेसिस पे जब ये डे क्रॉस कर रहा है, फिर ये टेन परसेंट हो गया, फिर अगला डे क्रॉस कर रहा है उसका टेन परसेंट होता है। हमारा रिस्क हमेशा इतना छोटा रहेगा, प्रॉफिट हमारे उसमें बड़े रहेंगे और मोर देन eighty to ninety percent हमारी एक्यूरेसी रहेगी और रिवार्ड हमारा चार पांच गुना होगा, मान के चलो। तो हम इस एरियाज में भी क्या करेंगे, टेन परसेंट लगाएंगे इस कैंडल के यहाँ के हाई से यहाँ के लो का टेन परसेंट आपको यहाँ ट्रेड मिलेगा। इस ट्रेड के बाद में इंट्राडे में ये मार्केट ऊपर जाके क्लोज हुआ, ऑलरेडी प्रॉफिट में है, आप नहीं निकालोगे क्योंकि अभी तो ये इसको भी पार नहीं किया। मार्केट खुलता है यहाँ गैप अप जाके, आपने यहाँ पे अच्छा पैसा कमाया था, अब यहाँ पे एक बार आपको पैसा बीच में कम मिला, यहाँ पे अपने को पैसा, अब मैं यहाँ कह रहा हूँ कि आप मान के चलो ये पचास रुपए का प्रीमियम है, ये प्रीमियम देखना आपको कितना मिलेगा, ये प्रीमियम कम से कम ढाई सौ से तीन सौ के बीच में जाएगा।
जी।
और रिस्क कितनी थी, मात्र पचास रुपए की।
जी सर।
यहाँ रिस्क कितनी थी, मात्र पचास रुपए की।
जी।
आपका रिवार्ड कितना बड़ा था, यानी कि हर दिन जो लोग B T S T S T B T करते हैं ना, उससे बेटर प्लेस और बेटर साइकोलॉजी समझते हुए BTST करो, इंट्राडे में भी प्रॉफिट की गुंजाइश रहेगी और उसमें जीतने के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे। हर दिन क्यों BTST करनी,
जी।
ठीक है, इंट्राडे में भी होती है और क्लोजिंग में मिला तो नेक्स्ट डे की उसकी संभावना होती है।
जी सर।
बस ध्यान रहे कि फ्लो अपसाइड का है और उसका कोरिलेशन अगर समझ में आता है फ्री कैंडल के बाद तो वो भी चीज है। क्लियर है, अगले केस में चलें।
जी सर।
ठीक है, अभी अभी मैं अगला अगर केस की बात करूं तो आपको मैं खुद पूछ रहा हूं कि ये स्टेज से मार्केट ने क्रॉस किया, अब आप बताओ क्या स्थिति है कोरिलेशन की और फ्री कैंडल की और इस पावर की, क्योंकि इस ट्रेड ने आपको इंट्राडे में ही प्रॉफिट दे दिया।
एकदम सर। जी सर।
ये अगर मैं आपको इसमें BTST की बात करूं तो ये एक कमजोर ट्रेड मानी जा सकती है क्योंकि अभी फ्री कैंडल निकला है, निकल भी सकता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ चांस, लेकिन एक अच्छा रेस्ट लेने के बाद मार्केट निकलता है तो बढ़िया निकलता है, एक बढ़िया रेस्ट।
हम्म।
अब इसमें रेस्ट ज्यादा नहीं है बट इसमें साइकोलॉजी अटैच है, हमने साइकोलॉजी अटैच करी थी एक ट्रेंड लाइन के साथ में, एक कैंडल बिहेवियर के साथ में, रिटेलर के माइंडसेट के साथ खेल के हमने ये पैसा कमाया, क्योंकि रिटेलर ने बहुत ज्यादा सेलिंग एसटीबीटी करी होगी, आप BTST करोगे, यहाँ पे संभावना एसटीबीटी की बनती है रिटेलर की, आप BTST कर रहे हो।
तो आ, पैसा इसमें साइकोलॉजी, और यहाँ पे रेस्ट इन दो तीन कैंडल में नहीं था, इसके बाद की मार्केट में छोटी कैंडल यानी माइनस की कैंडल ने रेस्ट लिया था, मतलब हीट को ठंडा करते हुए ही आ रहा था।
जी सर।
जितनी हीट इसने यहाँ दिखाई थी उतना आगे अग्रेशन धीमा कर दिया था। तो रेस्ट लेते लेते ये नीचे का वेव बना, फिर आया। अगर अभी करंटली चला और ब्रेकआउट ही किया है, ऐसी कंडीशन में हम BTST लेंगे, थोड़ा सा सेफ नहीं होता, बट फिर भी आप उस एटी परसेंट वाली एक्यूरेसी में तो फिर भी आप आओ- आओगे। तो इसमें आपने हमने क्या समझा, एक तो रेस्ट कहाँ लेगा, कहाँ कोरिलेशन एंड होगा वो देखा। अब उसी के साथ में आप ये एरिया रखोगे, मार्केट खुला ही इस एरिया में है, पहले उसने डिप मारा, फिर मार्केट ऊपर आया, आपका टेन परसेंट एरिया यहाँ से जब क्रॉस करने लगे, वो वो जो फीबो लगाओगे, देखो मैं यहाँ फीबो लगा देता हूँ तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा।
जी। हम्म।
अगर मैं ये फीबो लगाऊंगा इस कैंडल के बेसिस पे, ये लेवल हो गया। अब इस लेवल पे आपका जो मार्केट जहाँ खुला था उस एरिया से तो नीचे गया पहले, ऑब्वियसली ऊपर की कैंडल बाद में ही बनेगी, नीचे गया, फिर मार्केट ऊपर गया।
जी।
जब ये वाली ऊपर वाली लाइन क्रॉस करेगी, इसके बीच में आप इंश्योरेंस बना लोगे और रिस्क आपके इसके बॉर्डर और एरिया की रहेगी। ये आपका एंट्री और ये आपका एसएल, मतलब ऊपर वाला एंट्री और नीचे वाला एसएल। अब उसमें आपका एसएल लगने की गुंजाइश क्या रहेगी, पचास रुपए का प्रीमियम ले, यही पचास रुपए का प्रीमियम आपका दो गुना इसी दिन कर देगा।
जी। जी सर।
तो ये अपनी अगली ट्रेड होगी। मेरे हिसाब से चीजें समझ में आ रही होंगी Day Insurance.
एकदम सर।
अब अगला दिन, अब मैं फिर आपसे पूछ रहा हूँ साइकोलॉजिकली, ये कैंडल है, आप इसको इसको बताओ, रेस्ट के आधार पे बताओ कि BTST के लिए बेटर है, इंट्राडे के लिए बेटर है, या फिर कोरिलेशन के हिसाब से, फ्री कैंडल के हिसाब से कैसे बेटर है, या करना चाहिए नहीं करना चाहिए?
एक तो सर इंट्राडे के लिए ही बेटर है, क्योंकि यहाँ पे भी कोई रेस नहीं है।
इंट्राडे के
जैसे यहाँ पे भी हमें कनेक्टर के ट्रैप जैसा स्ट्रेंथ मिल रहा था, यहाँ पे ऐसा कोई स्ट्रेंथ नहीं है।
हम्म हम्म ऐसा क्वेश्चन।
और अगर हम ऐसे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे इंटरडे में एक सपोर्ट मिलेगा, और हमें यहाँ पे अगर इस दिन के लिए BTST करना है तो शायद कर सकते हैं, पर इस दिन के लिए प्रॉब्लम होगी।
फिर भी अगर आप लेते हो इस एरिया के बीच में, तो मार्केट यहाँ खुला है, नीचे गया ऊपर गया, आपको प्रॉफिट नहीं देता क्योंकि मार्केट क्लोज हो जाता है, बट एटमो मतलब लॉस भी नहीं देता, या कोई एक आध लॉस लग भी जाता है तो प्रॉफिट भी आ जाता है।
हाँ। हम्म। नहीं देगी। जी।
ऑलरेडी आप पचास रुपया जीरो नहीं होना, दो चार रुपया इसमें खा भी खो भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हम पोटेंशियल चार पांच गुना प्रॉफिट लेने की बात कर रहे हैं।
जी सर।
ठीक है, फिर आ हम्म
और सर यहाँ पे क्लोजिंग के वक्त अगर BTST करेंगे तो शायद नेक्स्ट डे इंटरडे में प्रॉफिट देके जाएगी।
हम्म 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 हम्म। और अगर हम यहाँ करेंगे ऑलरेडी इसके बेसिस पे, तो भी मैं आपको ये कहूँगा कि ऑलरेडी एक हैवी हीट दिखाया हुआ है, तो वेट करेंगे कोरिलेशन का।
हाँ।
फिर भी आप लेते BTST के पर्पज से नहीं ले सकते, लेकिन आपने ट्रेड लिया, मार्केट यहाँ खुला, चाहे वो पहले नीचे जाए चाहे वो पहले ऊपर जाए, अगर वो ऊपर गया तो आपको एक प्रॉफिट दिखा के आया है, इस डे के ऊपर भी मार्केट गया है,
जी। हम्म। हम्म। जी सर।
और यहाँ तक आप इसका फीबो भी आ गया, और ये एक हैवी क्लाइमेक्स कैंडल के अगेंस्ट में तुरंत में ली हुई ग्रीड है, यानी कि पहली ही कैंडल पे ली हुई, तो इसमें थोड़ा सावधान होंगे क्योंकि कैंडल कोरिलेशन और ये चीजें पूरी अनुमति नहीं दे रही, लेकिन फिर भी आपको ये ट्रेड प्रॉफिट दे रही है। और अगर आपका एसएल भी जाएगा तो मा-, मात्र इतना जाएगा, यानी कि पोटेंशियल बढ़ी, आपके हाथ में एक प्रॉफिट जरूर होगा।
फिफ्टी रुपीज हाँ। जी सर।
जब ये स्विंग कट, कट करेगा और आप आ-, एक प्रॉफिट कवर करते हो, या फिर पंद्रह मिनट पाँच मिनट का हायर हाई लोअर टूटने पे आप प्रॉफिट बुक करते हो, कुछ को आप कॉस्ट पे निकाल भी देते हो, तो आप नुकसान में नहीं प्रॉफिट में ही होगे। और जब ये हैवी रेड कैंडल आती है तो वैसे ये Day Insurance में नहीं है, बट देखो अगले दिन गैप अप के साथ अच्छा चलना स्टार्ट होती है।
जी सर।
ठीक है, अगर इसकी क्लोजिंग के बेसिस पे देखें तो ये अच्छा, यहाँ कोई स्ट्रेटेजी नहीं है। अब कोरिलेशन अगर कंप्लीट होता इस एरिया को हम अगर देखेंगे, मार्केट ने पहले यहाँ खुल के डिप मारा, पूरा डिप मार मार के वापस आते समय आपको ट्रेड मिला और आपको प्रॉफिट मिला। ठीक है, और जब ऐ-, ऐसी कैंडल्स में बेहतर कैंडल कैसी आएगी कि मार्केट ने इस लेवल के ऊपर रिजेक्शन लिया है, पावर ली है, नीचे की साइड आया, नेक्स्ट डे पे इसने क्रॉस किया टेन परसेंट में।
जी सर।
ये बाकी दिन तो मुझे याद नहीं है, इस दिन का मुझे याद है, मेरी ली हुई ट्रेड है, सत्तर रुपए की आसपास की ट्रेड थी मेरी, दो सौ बीस रुपए की ट्रेड है, बारह मई का डेट है और मुझे ये याद है, ये फ्राइडे है बारह मई। सत्तर रुपए का दो सौ बीस रुपये इक्कीस रुपये इसके क्रॉस ओवर पे हमने ट्रेड को देखा। ठीक है, लिया तो कम ही था, इतना नहीं ले पाते हम, लेकिन इतना दे के गया, सत्तर रुपये का दो सौ बीस रुपये दे के गया, यानी कि डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट हमारे पास इंट्राडे में आ गया। रिस्क मात्र पचास सत्तर रुपये की, तीन गुना प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है। ये और भी ऊपर गया था।
जी।
ठीक है, तो ऐसे में फिर अगला दिन भी गए। और अब इस पे मैं आपसे बात करूं कि इसमें साइकोलॉजी अटैच हो रही है। क्यों साइकोलॉजी अटैच हो रही है? क्योंकि एक लेवल है, लेवल का डबल टॉप दिख रहा है, डबल टॉप से मार्केट रिवर्स होता दिख रहा है, रिवर्स के नीचे नीचे की साइड का क्रॉस ओवर है जिसका टेन परसेंट हम ले रहे हैं।
जी। इन्वर्टेड हैमर। एकदम।
तो प्रॉपर साइकोलॉजी के साथ में आपको यहाँ पे चार पांच गुना पैसा मिल गया।
जी सर।
फिर हम इसके कोरिलेशंस पे देखते हैं, यहाँ पे ऐसा लग जाएगा एक, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि इनिशियल स्टेज है, ज़्यादा हैवी रेस्ट नहीं है।
हम्म।
अब इसके बाद में यहाँ पे हम ट्रेड करेंगे, आपको प्रॉफिट आ जाएगा। फिर कोई ट्रेड आ रहा है तो ये ट्रेड आ रहा है, अब मार्केट चेंज हो रहा है, यहाँ पे आपको प्रॉफिट नहीं नुकसान आएगा, ठीक है। इसके बाद में कंटिन्यूएशन में वेट करेंगे, ये कैंडल के ऊपर भी लेंगे तो यहाँ पे भी कोई अच्छा प्रॉफिट नहीं आया।
जी।
आगे अ- अगर आप देखोगे ऐसे लगेंगे, छोटे लगेंगे,
जी।
टारगेट आएंगे बड़े आएंगे, टारगेट आएंगे बड़े आएंगे।
जी।
माना कि आपने यहाँ ट्रेड लिया, पचास रुपए का ट्रेड लिया और हो सकता है तीन चार रुपए के नुकसान पे, मैंने देखा है तीन रुपए का नुकसान प्रॉफिट, मतलब एवरेज तीन रुपए और साढ़े तीन रुपए के आसपास एसएल मिल जाएगा आपको उस एरिया में। तीन साढ़े तीन आपने रुपया खोया, बट आप पाते तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपया है। अगर पाँच रुपया भी आप खा अ, खाते हो तो तीस ट्रेड तीस बार ट्राई करने का पैसा आपके पास आ गया, और एक बार के ट्राई में ही आपको इतना पैसा मिला हुआ जो तीस बार आप ट्राई करके भी पैसा नहीं खोगे। तो ये हो जाती है Day Insurance, जो एक साइकोलॉजी की समझ जो रखता है।
ओके सर।
ये भी अगर हम बात करें तो ये लाइफ टाइम हाई के आसपास का मार्केट है।
हाँ सर।
पिछला अगर हम लाइफ टाइम हाई देखते हैं उसके आसपास का इन्वायरमेंट है, जिसमें देखो कभी भी कोई ऐसा चीज अगर पार कर रही होती है ना तो उसमें एक कोरिलेशन चाहिए होता है। जैसे ये पार किया कोरिलेशन है, जैसे ये पार किया यहाँ कोरिलेशन, जैसे ये पार किया यहाँ कोरिलेशन, जैसे ये पार किया तो यहाँ ये मेन हाई है, पार कर रहा है तो कोरिलेशन, वो कोरिलेशन ज़्यादा हो क्योंकि मेन हाई है। ऐसे ही ये लेवल देखते हैं, ये लेवल था, ये लेवल को आप देखो यहाँ पे एक कोरिलेशन खड़ा हुआ। ऊपर वाले पे देखते हैं, देखो मोटा मोटा कई लाइनें होगी, ये लाइन हम लेते हैं, ये कोरिलेशन हो गया, ये लाइन लेते हैं, ये कोरिलेशन हो गया, यहाँ पे इसकी वजह से कोरिलेशन हुआ, यहाँ पे इसकी वजह से कोरिलेशन हुआ। और जब ये कोरिलेशन कंप्लीट, मान लो कि ये ट्रेड है, अगर हम इसको प्रॉपरली वीकली स्ट्रक्चर के साथ में अगर मिला के लेता तो आप ये जाओगे, ये अपना वीकली चार्ट है। अगर वीकली चार्ट पे मैं बात करूं तो यहाँ पे अभी तक यहाँ से यहाँ की दूरी में कोई क्रॉसओवर आया है? नहीं आया।
नहीं सर। हम्म।
यहाँ पे कल आया है क्रॉस, छोटा सा, अगर मैं इसको बड़ा करके दिखाता हूँ, वीकली क्रॉसओवर है ये, और बड़ा करते हैं रुको। तो अब आप देखो इसमें अगर मैं लगाता हूँ इसमें इसके वीक कैंडल के बेसिस पे ये से ये एरिया, ठीक है, एसएल तो खाया ही नहीं इसके बेसिस पे इसने, और मार्केट ने अच्छा प्रॉफिट दे दिया। अब अच्छा प्रॉफिट ये तो वीक की कैंडल है, अगर हम इसको ऐसे देखते हैं तो करीबन दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये ऊपर बड़ी बनी है, वो गिरते हुए बनी क्रॉस होने के बाद। और ये चीज़ अगर हम इसमें समझ में नहीं आएगा क्योंकि वीक में कई दिन समा जाते हैं। लेवल आप देख लो, मैं बता भी देता हूँ, मैंने लेवल मार्क कर रखा है ये, और इसी के बेसिस पे अगर हम यहाँ आके देखते हैं तो ये क्रॉसिंग इस कैंडल की क्रॉसिंग थी, ठीक है, इस कैंडल की क्रॉसिंग के बेसिस पे आप वीक का Day Insurance लेके बैठते, ये वीक का Day Insurance लेके जे- बैठते तो वैसे तो वीक के हिसाब से चल रहा है, बट वीक के हिसाब से ये पूरा का पूरा दिन आपका उठा था।
जी सर।
अगर कल का मोमेंटम, ये एक आज का दिन है, ये कल का दिन ही तो है, अभी मार्केट चल रहा है, तो कल के दिन इस एरिया को तोड़ने के बाद मार्केट ने ये पूरा मोमेंटम कल का दिया। ये आ, यहाँ से आज का मार्केट है, तो पूरा का पूरा अच्छा मोमेंटम। और मैं बता दूं कि यहाँ के आसपास छब्बीस सत्ताईस, यहाँ के आसपास मैंने कोई प्रीमियम दिलाया था छब्बीस सत्ताईस, यहाँ पे लेते वो और भी कम मिलता। यहाँ का प्रीमियम तीस रुपए का एक सौ पचास से ऊपर चला गया था, तो पांच गुना पैसा, ये एक्सपायरी का दिन है, पांच गुना पैसा आपको दे रहा। आप यही प्रीमियम अगर यहाँ उठाते शायद ये तीस रुपए का यहाँ प्रीमियम पंद्रह रुपए पे भी मिल जाता।
सर यहाँ पे तेरह रुपए का था, तेरह रुपए पे था, दो पाँच पे वो एक सौ चालीस तक गया था।
हाँ हाँ हाँ, अब अब आप तेरह रुपए का मान लो, एवरेज रेट हम पंद्रह रुपए मानते हैं और वो एक डेढ़ सौ रुपए के आसपास मान लो, तो आपको कितना दस गुना पैसा दे रहा है सही कंडीशंस पे, और दस गुने का पैसे का फिक्स प्राइस एक्शन, कोई ये नहीं है, और वो fix price action weekly chart के बेसिस पे आपको मिल गया।
टेन एक्स गया है। दस गुना। जी सर। एकदम sir.
तो मेरे हिसाब से आपको ये सारी चीज़ें कवर होगी।
जी सर एकदम।
चलो ठीक है, मैं इस वीडियो को पोस्ट करता हूँ, इसके ऊपर हम और भी वीडियो बनाएंगे और भी डिस्कशन होगा, आगे के वीडियो भी चैनल पे देखने को मिलेंगे। चलो मैं पोस्ट कर रहा हूँ इसको।
Thank you sir.